हेलो फ्रेंड्स नमस्कार आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल नयनिस्कूल पर हार देख स्वागत है आज के अपने इस वीडियो में हम इस पर्स के द्वारा जारी किये गए 40 FAQ यानि फ्रिक्वेंटली आज कोश्चन्स जो हैं लेके आए हैं जब से इस पर्स आ पैंसन डाटा वेरिफिकिशन हो पैंसनर आइडेंटिफिकिशन हो सर्विस रिक्वेस्ट हो या गिरिवैंसिज हो ऐसे बहुत से सवाल हैं जो बार-बार कमेंट बॉक्स में आते रहते हैं और बार-बार इन कमेंट्स का जो है निदान किया जाता है तो आज मैं पूरी 40 FAQ कोई लिस्ट आपके सामने लेके आया हूँ वो लिस्ट मैं आपको दूँगा आप मेरे टेलिगाम चैनल से वो PDF फोम में भी प्राप्ट कर सकते हैं ये 40 FAQs हैं जिसमें आपके जो भी डाउट होंगे जो भी कन्फूजन होगा वो समाप्त हो जाएगा चाहे आपका माइग वेरी होगी उस FAQ में आप देखके खुद जान सकते हैं कि इसका समाधान क्या है चलिए सुरवात करते हैं अपने आज के वीडियो की अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए नोटिफिन बै देखें यहां पर पूरे 40 questions हैं मैं कोसिस करूंगा आपको step by step सबके बारे में बताने की जैसे पहला question यहां पर है कि मुझे ट्रेबल हो रहा है अवेलिंग सर्विसिस ओन इसपर्स पोल्टल यानि इसपर्स पोल्टल को मैं यूस करने में परिसानी महसूस कर रहा हूं तो उसके बाद में how to locate service center in my area आपको पता कैसे चलेगा कि मेरे आसपास मेरे area में कौन कौन से service center available है तो देखें पूरा पूरा workflow यहां पर दिया गया है जो working hour है वो Friday मंडे से लेके Friday तक सुबह साड़े 9 से लेके सामको 6 बज़े तक है आप देख सकते हैं आप Spurs की official website पर जाएं उसके पाद Spurs near you, Spurs या उसके बाद में service center locator, you are required to carry out mobile number to avail services at a service center, verify your using OTP to your registered mobile number, देखें जो registered mobile number है आपके पास OTP आएगा वो आपको बताना है, all services available on Spurs can be availed via pensioner's portal as well as service centers without any charges, आप service center जाएंगे या pensioner's portal पर जाएंगे तो देखें, without charges यहाँ पर आपको जो है सुईधाएं परदान की जाएंगे, if I have not received any SMS or email regarding my user ID and password, देखें बहुत बड़ा सवाल है भी, जिनका latest migration हुआ है, वो अपना जीवन परमान पत्र बढ़ना चाह रहे हैं, उनके पास सवाल सर, मेरे पास SMS email नहीं आया, user ID, password का मैं क्य करूँ, तो उन्होंने बता है, आप सबसे पहले ispers की officer website पर जाईए, यह और को मैं भी आपको बता चुका हूँ, login by entering your PPO number, अगर आप PPO number के last में, जो PPO number आपका 12 digit का है, उसके last में जो है, आप अपना 01 add कर देंगे, देखें, 12 digit का जो ispers PPO number है, उसमें last में 01 add करने के number के यहाँ पर PPO है, उसी आदार पर 02, 03, 04 यहाँ पर add कर सकते हैं, तो अगर आप family pensioner है, आपका coordinate paper PPO number 2 है, तो आप 02, तीसर है, तो देखें 03, यहाँ पर आप add कर सकते हैं, click on forward password button, आप देखें यहाँ पर forgot password, यानि password आपको नहीं पता है, आपको password डालना नहीं है, उससे पहले उसके नीचे forgot password का option है, उस पे click करें, you will receive a password, enter the password to login and change password, आपके mobile पे, आपकी mail पे एक password आएगा, आप उससे login कर सकते हैं, और उसके बाद आप अपना password जो है change कर सकते हैं, फिर आप अपना password चेंज करके अपने पास हमेशा के लिए रख लीजिए, तो user ID और password आपके पास हो जाएगा, how can I view, download my pension details, जैसे basic pension, disability element, gratuity, other entitlements, PPO, pension slip, etc, तो इस परस में जाना है, जैसे आप open कर लेंगे, आपका data version वारा सब complete हो चुका होगा, तो right side में आप my documents option पर जाएंगे, उसके बाद में entitlements, उसके बाद में आपके देखिए सब कुछ दिखाई देगा, वहा pension slip में जाकर, यानि उपर जो है, top corners में आपके सब दिखाई देदेंगे, PPO, Cognitive PPO, pension slip, entitlements, यह सारे options वहाँ पर आपको my documents पे click करने के बाद दिखाई देंगे, तो आप वहाँ पर उनको जो है, जैक कर सकते हैं, where can I find the current and previous rates of DR applicable, आपको कितना DR मिलना था, कितना मिल रहा है, यह भी आप कर सकते हैं, यहाँ पर go to में जाना है, pension orders and information, उसके बाद common problems and dearness relief, what to do if I am not getting correct rate of disability pension, disability element, अगर मुझे नहीं मिल रहा है, माल लिजे कि मुझे disability element जो 50% है, मिलना था वो नहीं मिल रहा है, तो देखे मैं कहां पर अपनी grievance range करूँ, तो यहाँ पर बताया है, इस first portal पर जाएए, उसमें आप go to, के बाद में grievance, payment related element of pension, यानि payment related, और उसके बाद में element of pension में जाकर अपनी grievance दर्जगर आ सकते हैं, how can I view my projected tax details of the financial year, देखे same services में जाकर, projected tax summary में जाकर, आप यहाँ पर अपनी details check कर सकते हैं, where can I find the current and previous rate of fixed medical allowance, कि मुझे कितना मिल रहा था, अभी कितना मिल रहा है, वो भी आप यहाँ पर check कर सकते हैं, the details of FMA along with the applicable rates till date is available on SPERS, यहाँ पर आपको pension order and information पर जाना है, उसके बाद में common problems, उसके बाद में fixed medical allowance, यानि जो भी आपके समस्याएं हैं, वो SPERS पर complete हो जाती हैं, देखें, यह point बहुत important है, my annual identification is due, how can I identify myself in SPERS, तो आप अपना जीवन प्रमान पत्र जमा कैसे कर सकते हैं, you can identify yourself using आधार, और provided life certificate issued by the designated authorities to have the entitled pension credited to your bank account, उसके लिए आपको क्या करना होगा, देखें, यहाँ पर four identification using आधार, यानि digital life certificate, आपको go to services, identification और digital life certificate पर जाना है, उसके बाद में four identification using manual life certificate, तो services, identification और उसके बाद में annual life certificate में जाना है, different, देखें, यहाँ पर है, the videos of the process of identification are as follows, कुछ videos यहाँ पर link दिया गया है, आप कहेंगे, तो देखें, आप FAQs की साइट पर जाएंगे, उन videos को आप देख सकते हैं, कि किन किन तरीके से आप कर सकते हैं, how can I view my next identification due date, तो आपको services में जाना है, identification में जाना है और and view the, your identical fixion completed, including last identification date and next due कब है, याँ आपने कब किया था, और a next कब due है आपका, आप services में जाके, track migration status या identification status जो है, चेक कर सकते हैं, how can I obtain a blank form of MLC, आप online MLC blank form कहां से ले सकते हैं, वो भी यहाँ पर बताया गया, service identification and perform identification, वहाँ पर जाकर generate your MLC number and download the blank form of MLC certificate, यहाँ पर देखे, आगे बताया गया है, there is no time limit for uploading MLC after download of portal, कोई भी time limit ऐसा नहीं है, कि आपको एक दिन में करना है, 24 गंटे में करना है, time limit नहीं है, it can be uploaded anytime of its purse, MLC once submitted for identification, for a certain period cannot be reused, यानि आपने एक बार use कर लिया तो उसको दुबारे से आप use नहीं कर सकते हैं, whether I would be able to receive all my pensionary areas on delayed identification, yes, अगर आपका identification late हो जाता है, तो जो आपके areas हैं वो सब आपको मिलेंगे, जी हाँ यह साफसा बताया गया है, upon delayed identification, all applicable pensionary areas shall be paid, आपको जो भी आपका था सब कुछ जो है मिल जाएगा, अब आपनो MLC निकाल लिया, लेकिन sign करने की authority किसके पास है, यह आ दूर पता होना चाहिए, life certificate can be issued, signed by one or other of the following authorities, any person exercising the power of magistrate under the CRPC, criminal procedure code, a registrar or sub-registrar under the registration act, any pensioned officer who before retired exercised the power of a magistrate, any gazetted officer of government, a munsif, postmaster, a department of sub-postmaster, an inspector of post office, a class one officer of the reserve bank of India, an officer of the state bank of India, an officer of a subsidiary bank of the state bank of India, head of village panchayat, gram panchayat, और गाउप panchayat, head of executive committee of village, उसके बाद में लेकित 15 नमबर पर है, an officer of a bank included in the second schedule, जानि जो bank RBI की second schedule में available है, आप उसमें से किसी एक officer से करा सकते हैं, आप police officer, not brother rank of sub-expector in charge of a police station, यानि आप police station में जाकर जो SIE महाँ पर उनसे चेक करा सकते हैं, इनको in charge मिला हुआ है, यानि ये सब options आपके पास available हैं, इन सब के पास authority है, इन case of pensioners re-employed, a life certificate furnished by the pensioner side by the head of the office where he is re-employed, और सबसे important is a district mechanic welfare officer, वहाँ भी जाके आप अपने documents को sign करा सकते हैं, what all biometric devices are compatible with SPERS, देखें SPERS पर आपको अगर DLC submit करना है, through आपका finger के लिए तो देखें आपके पास biometric device होनी चाहिए, how do I report death of a family member in SPERS, SPERS में आप family member की death जो है कैसे report कर सकते हैं, आप देखें services option पर जाना है, report event, उसके बाद death, and provide required details along with the copy of death certificate, ये सारे documents आपको submit करने हैं, how do I report about a missing family member, कोई family member missing हो जाता है, तो देखें वो ही services report event, उसके बाद मिसिंग option पर आपको click करना है, यहाँ पर देखें, convicted हो जाता है कोई, तो same वो ही report event and convicted, यानि ये सारी चीज़ जो है, आपका services में जाके report event में जाके complete करना है, how to initiate family pension, आपको देखें family pension के लिए initiate करना है, तो भी आपको services में जाना है, event में जाना है, उसके बाद में, पहले आपको देखें that report कर दिया अगर ऐसी condition है, उसके बाद में initiate family pension, जैसी आप initiate family pension में जाएंगे, कुछ documents आपसे मांगे जाएंगे, आप वो documents submit करने के बाद में, जो अपनी family pension को सुरुआत कर सकते हैं, how do I update my basic details, mobile number, bank account number, pen or ispers, तो ispers में आप login कीजिए, my profile में जाएंगे, manage profile में जाएंगे, जहाँ पर देखेंगे, आपको pension टाइप को option दिखेगा, आप उस पे click करके उसको edit कर सकते हैं, आपको क्या करना है, my profile बजाना है, और फिर वही देखें, manage profile, how can I declare my investment or proof of saving of tax purposes, तो देखें, service request में जाकर investment declaration करना है आपको, अगर how can I apply for commutation in SPIRS, same service request करना है, और commutation request आपको डालनी है, I have registered a service request in SPIRS, how I can track, तो आप track कैसे कर सकते हैं, यहाँ पर आपको grievances में जाना है, payment related oblique detections, यानि आपको service request अगर चेक करनी है, तो आप इस तरह से यहाँ पर जो है, इस workflow के आधार पर चेक कर सकते हैं, how can I report or update re-employment details including discharge from re-employment, my profile में जाके employment oblique re-employment option आएगा, आप महापर ECS को report कर सकते हैं, how can I report my marriage remarriage, same my profile report marriage or remarriage, how can I request to stop my FMA for availing CGHS facility, आप ECHS CGHS facility लेना चाते हैं, तो उसके लिए आपको क्या करना है, आपको manage profile पर जाना है, personal details में जाना है, और FMA पर जाना है, how to draw FMA if I am not availing any CGHS facilities, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको बताया गया है, my profile, manage profile, personal details, fixed medical allowance, your address should be part of the district eligible for FMA, जो district की list दी गई होगी, उसके आधार पर आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं, पहले उसको death report करना है, जैसे मैंने आपको बताया था, उसके बाद में, once approved by the competent authority, apply claim for family pension and get death gratitude, यहाँ पर देख सकते हैं, services, report event, initiate family pension and provide required documents, आपके साही documents में आपको complete हो जाएंगे, what are the straight throw profile requests, how can identify them, available to registered users on this bus, state throw profile requests, don't need authorization from the competent concerned authorities, आपको profile manage profile पर जाना है, जैसे change in personal details like residence address, mobile number, email ID, आधार, PAN, change in back details for Indian nationals, तो यह साही चीज़ आप चोहाँ पर कर सकते हैं, what are approval based following profile requests, कौन-कौन के लिए approval की requirement होती है, देखे change in personal details like name change करना है, कुछ name में गरबढ़ है, date of birth में गरबढ़ है, change in service details like non-qualifying service, gallantry awards, तो यह चीज़े जो हैं, देखे, record के पास जाएंगी, उसके बाद ही यह साही चीज़े upload हो सकती है, कोई आपको add करना है, remove करना है, spouse और dependent details, तो देखे, वो part two order के लिए पहले आपके महाँ पर जाएंगी, अब है grievance related questions, I am receiving lesser payment than my sensing amounts, मुझे कम payment मिल रही है, जादे मिलनी चाहिए, आपको grievance डालना है, आप grievance पर जाएए, उसके बाद में payment related, और element of pension पर जो है, आप click कर दीजिए, माल लिजे किसी का अगर लिखा है कि disability pension मिलना चाहिए, लेकिन PPO में आई नहीं रहा है, कुछ incorrect details हैं तो आप कैसे कर सकते हैं, grievances डालना है, payment related, और elements not sanctioned in pension, ये जो है pension में नहीं add है, तो कि ये छोटी छोटी गलती है, बहुत से pension बोलते हैं कि ispurs की इसमें गलती है, technical चीजे हैं, उसको reply करना चाहिए, या उसको turn down कर देना चाहिए, लेकिन अगर आप भी देखेंगे कि step by step आपको सब जंकरी दी गई है, तो आप उसी आधार पर query डालें, my tax has been detected wrongly, how do I report, grievances, payment related, or deductions, क्योंकि deduction हुआ है आपका, my amount for recovery is being displayed incorrectly in my PPO, how do I report such incorrect, same देखे payment related, or deductions में ही जाकर ये चीज़ भी check कर सकते हैं आप, how I have registered a grievance in his purse, how can I track, देखें जैसे बताया गया, for unregistered users without login credentials, and for registers users with valid login credentials, आप यहाँ पर raise कर सकते हैं, और अपनी जो grievances है, जो query है, उसको track भी कर सकते हैं, how can I claim constant attendance allowance, you can raise a payment related grievances, grievance payment related entitled note sensor, क्योंकि अगर आपको CAA मिलना चाहिए नहीं मिल रहा है, तो आप यहाँ पर इस type से grievances डाल सकते हैं, how to initiate about over payments to the dispersing agency, you can raise a payment related grievance, for the same by logging into your dispersed account, grievances payment related, or elements of pension, what should I do if I am not getting DNS relief, मुझे DNS relief नहीं मिल रहा है, तो मैं क्या करूँ, grievance डालना है आपको same चीज, payment related or element of pension, क्योंकि DR भी जो है, pension का element है, how can I raise a grievance against a service request, you can raise a grievance against a completed service request, by providing details of the service request, for reference, कि देखे आपने पहले भी यह डाली थी, यह reference ID है, request ID है, इस date में है, फिर आप उसके आधार पर भी जो है, यहाँ पर raise कर सकते हैं grievance, whom and how to approach, if I am not getting correct pension, आप क्या कर सकते हैं, you can raise a payment related grievances, for the same, using any of the following methods, login to your Ispers account, call the Ispers helpline, or visit the nearest service center, यानि तीनों options available हैं, अगर आपको सही pension नहीं मिल रही है, आपको लगता है कि कोई amount आपको कम जादा है, आपकी कोई भी query है, देकि यहाँ पर बता है, Ispers account में जाकर आप अपनी company बता सकते हैं, Ispers help plan पर आप call कर सकते हैं, सबसे easy तरीका है Ispers help plan पर call करना, और आप चाहें तो अगर आपके आज़ पास nearest service center available है, तो देकि वहाँ पर भी आप अपनी समस्याएं जो हैं बता सकते हैं, ये थे वो 40 FAQ जो Ispers की तरफ से जारी किये गए थे, जिनका पता होना आप सबी के लिए जरूरी है, मैं ये PDF अपने टेलग्राम चैनल Nanny School पर भी दे दूँगा, और ये मैं आपको जो है comment box में भी या description box में भी provide करा दूँगा, फिर मिलेंगे आप से, जै हिंद, जै भारत.